नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत पुलिस उप महानिरीक्षक डीआईजी कार्यालय से किस प्रकार सूचना मांगेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए हम लोग देखें कि एक सूचना आयोग का एक आदेश था, इसी से संबंधित मैं सूचना मांगने जा रहा हूँ। देखिए आप लोग भी, इसमें पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में दिया गया था। वो लोग जानबूझकर झूठा टेबल रिपोर्ट, जांच रिपोर्ट बनाए थे, जिस पर मैंने आपत्ति लगाया था और विलंब से सूचना दी थी। आप लोग देखें, जिस किसी भी अधिकारी या कर्मी कारण टंकक भूल या किसी अन्य कारण से गलत जांच प्रतिवेदन बना हो, उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। सूचनाओं को प्रदान करने में हुए लगभग दो माह के विलंब के लिए जो भी दोषी हो उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। यह राज्य मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा का आदेश प्राप्त हुआ है। इसी से संबंधित मैं पुलिस उप महानिरीक्षक को अब आरटीआई लगाकर सूचना मांगने जा रहा हूँ। आप लोग भी अगर इस तरह का कोई आदेश हो तो पुनः इस पर सूचना मांग सकते हैं। देखिए, पुलिस उप महानिरीक्षक कार्यालय कोसी क्षेत्र सहरसा, मैं अपना पूरा नाम पता लिख दिया हूँ पिन कोड सहित। सूचना आयोग बिहार पटना के बाद संख्या इतना में दिनांक इतना के आदेश से संबंधित निम्नलिखित सूचनाएं शीघ्र चाहता हूँ। पहला, उन पदाधिकारी के नाम, पदनाम व वर्तमान पता, वर्तमान पद स्थापना का पता चाहता हूँ जिसके कारण गलत टेबल रिपोर्ट कर जांच प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया है। दूसरा, जिस अधिकारी कर्मी के कारण टंकक भूल हुआ है उसका नाम, पदनाम व वर्तमान पद स्थापना का पता चाहता हूँ। तीसरा, सूचनाओं को प्रदान करने में जानबूझकर किए गए विलंब के लिए कौन-कौन पदाधिकारी दोषी हैं उसका नाम, पदनाम व वर्तमान पद स्थापना का पता चाहता हूँ। दोषियों पर की गई कार्रवाई का प्रमाणित छायाप्रति भी उपलब्ध कराया जाए। आयोग के आदेश की छायाप्रति संलग्न है। आप लोगों को पहले ही मैंने आयोग का आदेश का छायाप्रति दिखा दिया था। इस पर मैंने भी दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर रसीद संख्या इतना से जमा किया है तथा अपना दस्तखत और पूरा पता लिखकर डेट से मैंने यह सूचना मांगने का प्रयास किया है पुलिस उप महानिरीक्षक डीआईजी सहरसा से। आप लोगों को भी इस तरह का कोई आदेश हो तो पुनः आप उस आदेश के आलोक में जो भी कार्रवाई की गई है उस पर आप सूचना मांग सकते हैं। जय हिंद।